सभी विद्यार्थियों को नमस्ते। विद्यार्थियों, आपका Jahnavi Education Hub में स्वागत है। तो इस वीडियो के अंतर्गत हम NIOS Class 12 में जो राजनीतिक विज्ञान विषय है, जिसका कोड नंबर 317 है, इस विषय के शिक्षक अंकित मूल्यांकन पत्र यानी कि टीएमए के क्वेश्चन के आंसर हम देखेंगे। तो ये आपके टीएमए का क्वेश्चन है। तो इसमें टोटल सिक्स क्वेश्चन दे रखे हैं और प्रत्येक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन दे रखे हैं, जिनमें से एक क्वेश्चन का आंसर हमें देना होता है। जैसे कि ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में ए और बी करके क्वेश्चन दे रखे हैं। ये क्वेश्चन कहाँ से लिए गए हैं, इसके चैप्टर नंबर भी लिखा हुआ है। तो इन दोनों ही क्वेश्चन में से हमें एक क्वेश्चन का आंसर देना होता है। तो इसी तरह से हमें प्रत्येक क्वेश्चन जो है छः छः क्वेश्चन तक है, उनमें से प्रत्येक में से एक का ही आंसर देना है। जिस सेकंड नंबर का क्वेश्चन है तो उसमें भी हमें ए और बी में से एक ही क्वेश्चन करना है। तो इस तरह से आपको छः क्वेश्चन करने होते हैं, ठीक है। और ये जो सेशन है वो सेशन आपके 2023-24 का टीएमए है। जो स्टूडेंट अप्रैल 2024 में पेपर देने वाले हैं या फिर अक्टूबर 2024 में पेपर देने वाले हैं, वो स्टूडेंट इस टीएमए को तैयार करेगा। तो आप ए फोर साइज़ के पेजेस की या तो नोटबुक ले आइएगा या फिर जो है पेजेस लेके आइएगा और वहाँ पर इन क्वेश्चन के आंसर को आप लिखिएगा। तो इस वीडियो में इन क्वेश्चन के आंसर भी हिंदी मीडियम में बताया गया है, तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और उन क्वेश्चन के आंसर को देखकर आप आंसर लिख लीजिएगा। तो इस तरह से छः क्वेश्चन दे रखे होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है एक प्रोजेक्ट होता है, जैसे कि यहाँ पर हमें दे रखा है कि आप बीस घरों की बीस व्यक्तियों की कुछ प्रश्न पूछने हैं, कुछ जानकारी एकत्रित करनी है, तो इस तरह से प्रोजेक्ट के रूप में दिया हुआ होता है, ठीक है। तो अब हम इन क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। तो देखिए, इस तरह से आपको ए फोर साइज़ के पेजेस लेके आने हैं और उन पेज पर आपको इस तरह से अपना नाम, अपने father's name, enrolment number, class, subject आपको लिखना है, सब्जेक्ट कोड लिखना है, आई ए आई कोड लिखोगे या फिर आप स्टडी सेंटर कोड ही जिसको बोला जाता है वो लिख सकते हो, और स्टडी सेंटर का नाम भी आप लिखना चाहो तो लिख दीजिएगा। और ये आपके सेशन लिखना है और फिर आप इस तरह से आपको क्वेश्चन और आंसर लिखने हैं। तो पेज पर पेज नंबर ज़रूर डालिएगा और क्वेश्चन जो है वो आप ब्लैक पेन से लिखना है आपको और आंसर आपको ब्लू पेन से लिखना है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन के आंसर हैं। तो आप यहाँ से आंसर देखकर भी अपना टीएमए बना सकते हो और आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा क्वेश्चन के आंसर का और आप आंसर लिखिएगा। अगर आपको यही हैंड राइटिंग वाली टीएमए आपको चाहिए और उसकी हैंड राइटिंग टीएमए की PDF चाहिए जिसको आप डायरेक्ट अपलोड करवा सको, ठीक है, तो उसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। तो वीडियो के अंत में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है। तो ये क्वेश्चन नंबर तीन है जिसका एक के क्वेश्चन का आंसर हमने लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखकर आप क्वेश्चन के आंसर लिख सकते हो। तो आप नोटबुक लाइएगा ए फोर साइज़ की, जिसमें अपने सब्जेक्ट के टीएमए आप तैयार कर लीजिए और फिर वहाँ से आप टीएमए जो है PDF बना के भी अपलोड कर सकते हो।
तो इस तरह से आपको क्वेश्चन के आंसर लिखना है। तो बहुत ही साफ साफ राइटिंग में लिखना है, आपको काटा पीटा नहीं करनी है ताकि आपको पूरे पूरे नंबर मिल सके। और पेज नंबर ज़रूर आपको डालना है। ये हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच चल रहा है, सॉरी ये क्वेश्चन नंबर छः था जो हमने कंप्लीट कर दिया है, ठीक है, जो कि परियोजना थी। और इस तरह से हमने ये अपना टीएमए कंप्लीट किया है। ये कॉन्टैक्ट नंबर है जिस पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप नंबर है ये, और जिस पे आपको सोल्व हैंड राइटिंग टीएमए या फिर टीएमए की आपकी TYPING PDF चाहिए या फिर आप हमसे ही टीएमए अपलोड करवाना चाहते हो तो वो भी बहुत मिनिमम चार्ज के अंदर आपको उपलब्ध हो जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।